पटना में देश का दूसरा सबसे बड़ा स्टील ब्रिज गांधी सेतु के पूर्वी LANE का उद्घाटन हो गया है। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री NitinGadkari एवं बिहार के मुख्यमंत्री NitishKumar ने पुल का उद्घाटन किया। 35 साल तक देश का सबसे लंबा पुल होने का गौरव पाने वाला महात्मा गांधी सेतु ने एक बार फिर इतिहास रच दिया है। आज से यह देश का दूसरा सबसे लंबा स्टील ब्रिज बन गया है। यह सेतु पटना से लेकर उत्तर बिहार के लिए लाइफ लाइन है। गांधी सेतु पर आवागमन शुरू होने और अटल पथ फेज टू के जेपी सेतु से जुड़ने के बाद उत्तर बिहार से आना जाना अब बेहद आसान हो जाएगा। गांधी सेतु के शुरू होने से अब 15 मिनट में ही राजधानी पटना से हाजीपुर की दूरी तय हो जाएगी। पाँच दशमलव सात पाँच किलोमीटर लंबा पुल अब भी देश का दूसरा सबसे लंबा स्टील पुल और सभी पुलों में तीसरा सबसे लंबा पुल है। पुल में सीमेंट का बेस नहीं होने से यह पुल 100 साल से अधिक समय तक टिका रहेगा। बताते चलें कि देश के टॉप 10 पुलों में से चार बिहार के ही हैं। महात्मा गांधी सेतु को 1742 करोड़ की लागत से बनाकर पूरा किया गया। पुल के उद्घाटन के साथ ही राज्य में 13,585 करोड़ की लागत से 15 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास भी किया गया। बताते चले कि गांधी सेतु देश का पहला पुल है जिसके ऊपर के पचहत्तर हजार घन मीटर कंक्रीट को तोड़कर हटाया गया, लेकिन उसका एक इंच भी गंगा में नहीं गिरा। इसी कंक्रीट को तोड़कर फिर से पुल के निर्माण में लगा दिया गया। गांधी सेतु को बनाने में इस बार छह दशमलव छह तीन करोड़ किलो सीमेंट का उपयोग किया गया है। यह भी जान लें कि पुल के ऊपर सड़क पर आठ इंच मोटा कंक्रीट बिछाया गया, फिर उसके ऊपर डेढ़ इंच का तारकोल और उसके ऊपर एक इंच का मास्टिक लगाया गया है ताकि पानी रिसकर नीचे नहीं जाए। पहली बार साइकिल और पैदल यात्रियों के लिए तीन दशमलव सात पाँच मीटर चौड़ा फुटपाथ भी बनाया गया है। गौरतलब है कि साल उन्नीस सौ बिरासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इस पुल का उद्घाटन किया था, लेकिन दो दशक के बाद से ही इसमें दरार आने की शिकायतें मिलने लगी और इसके बाद इसकी मरम्मत का फैसला लिया गया। पुल का सुपर स्ट्रक्चर बदलने का निर्णय लिया गया। इसके 46 पिलर को ज्यों का त्यों रहने दिया गया, लेकिन इसके ऊपर पुल के पश्चिमी हिस्से में फरवरी 2017 में काम लगा और तीन साल के बाद जुलाई 2020 को इस हिस्से को पूरा कर लिया गया। इस LANE पर ट्रैफिक शुरू कर पूर्वी हिस्से में भी इसी तरह काम शुरू किया गया, जो अब पूरा हो चुका है। यानी पूरा गांधी सेतु एक तरह से नया पुल बनकर तैयार हो गया है। VimarshNews, पटना।